हेलो दोस्तों, आज हम पासवर्ड क्रैकिंग सीखेंगे। तो देखिए, ये मेरे कंप्यूटर का पासवर्ड जो है वो मैं लगभग लगभग भूल गया हूँ, मुझे याद नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बूटेबल पेन ड्राइव बना लेंगे विंडो टेन का या फिर इलेवन का, जिसका भी आपको बनाना हो। उसके बाद सबसे पहले पेन ड्राइव को आपके सीपीयू या फिर जिसका भी पासवर्ड आपको क्रैक करना है, लाइक कम कंप्यूटर का या फिर लैपटॉप का, तो लैपटॉप में आप अपना पेन ड्राइव लगा लेंगे बूटेबल वाला। Then आपको क्या करना है, रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करेंगे। रीस्टार्ट करने के बाद रीस्टार्ट करने के बाद सबसे पहले आपको अपना बूटेबल की जो होती है, लाइक एचपी का एफ नाइन होता है, डेल का एफ ट्वेल्व होता है, तो मेरा एचपी का है, मैं एफ नाइन प्रेस कर रहा हूँ, ये बूट की आ गया। फिर आपका जो बूटेबल डिवाइस है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। लाइक मेरे बूटेबल डिवाइस का नाम है H P V three zero one W P M A P M. Then click enter. Enter click करने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ी देर वेट करना है। जब आपको ये windows का ऑप्शन आ जाएगा लैंग्वेज वगैरह का, फिर नेक्स्ट का ऑप्शन आता है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रेस करना है, जिससे कि हम कमांड लाइन पे डायरेक्ट आ जाएं। थोड़ी देर वेट करेंगे। ये देखिए ऐसा सेटअप आ जाएगा। ऐसा सेटअप आने के बाद आपको tab tab and tab press करना है। नेक्स्ट पे जा करके एंटर क्लिक करना है एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही एफ टेन दबा देना है। एफ टेन दबाते ही आपका कुछ सेटअप ऐसा दिखेगा, ठीक है। अभी ये फिर हम इसके बैक जाएंगे और यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करने से पहले ही आपको क्या करना है, शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रेस करना है। तो ऐसा सेटअप आपको दिख जाएगा। ऐसा सेटअप दिखने के बाद आपको क्या करना है, ऐसा सेटअप दिखने के बाद आपको डायरेक्ट लिखना है डिस्क पार्ट। फिर हम डिस्क पार्ट पे आ जाएंगे।
डिस्क पार्ट पे आने के बाद लिस्ट वैल्यू लिखेंगे, sorry list volume, hit enter. यह हमारे कुछ वॉल्यूम्स दिखा रहा है। अब हमें क्या करना है, जो भी आपका सी ड्राइव हो, सबसे पहले आपके सी ड्राइव का जो वो हो, आपको तो पता ही होगा सी ड्राइव कौन सा है, तो सी ड्राइव लिखा रहता है वॉल्यूम वन सी ड्राइव। तो अब हम क्या करेंगे, एग्जिट कर देंगे और देन सी ड्राइव को सेलेक्ट करेंगे। सी डॉट कोलन से सी ड्राइव सेलेक्ट हो जाएगा। देन हम क्या करेंगे, सी डी windows में जाएंगे। windows में जाने के बाद सिस्टम थर्टी टू में जाएंगे। सिस्टम थर्टी टू में आने के बाद कुछ कमांड लिखेंगे, जैसे copy utilman utilman dot E X E space फिर से utilman dot utilman one dot E X E, then enter करेंगे। फिर उसके बाद copy C M D dot E X E space C M D one, then enter press करेंगे। Then del utilman dot E X E, after that rename, rename C M D dot E X E utilman dot E X E, ये हमने रीनेम कर दिया। अब एग्जिट हो जाएंगे। एग्जिट होने के बाद हमें क्या करना है, कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है। यहाँ पर यस कर देंगे और जैसे स्टार्ट होगा स्टार्ट होने देंगे। स्टार्ट होने के बाद हम इसे वो ओपन करेंगे। अब यहाँ अभी भी हम पासवर्ड डालेंगे तो नहीं आएगा, हम यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे आपका डायरेक्ट सीएमडी ओपन हो जाएगा।
ये देखिए सीएमडी ओपन हो गया। सीएमडी ओपन होते ही आपको क्या करना है, लिखना है control control space user P A double S W O R D passwords, then enter करना है। पासवर्ड्स टू लिखना है, सॉरी। देन ये ऐसा कुछ सेटअप दिखेगा। हमारा एक ही एडमिन है, हैक एरा। अब यहाँ reset password पे जाएंगे, न्यू पासवर्ड के लिए पूछ रहा है, न्यू पासवर्ड कुछ भी डाल देंगे। मान लो मैंने कुछ भी डाल दिया, फिर टैब करेंगे सेम पासवर्ड, फिर ओके ओके पे क्लिक करेंगे और देन ओके, और यहाँ से वापस आएंगे। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ये देखिए मेरा कंप्यूटर ओपन हो गया। ये वीडियो था reset password का। आगे हम पासवर्ड को, सॉरी विंडो इंस्टॉलेशन और फिर लाइनक्स इंस्टॉलेशन और लाइनक्स का पासवर्ड क्रैकिंग, ऐसे ही और भी चीज़ों का पासवर्ड क्रैकिंग सीखेंगे, लाइक my S Q L और CentOS, Fedora, Kali Linux, Ubuntu. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही और ज्ञानवर्धक बातों के लिए एवं नॉलेज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए एंड शेयर भी कीजिए। और ऐसे ही नॉलेज आपको यहाँ पर रेगुलर मिलता रहेगा। अगर आपके पास कोई और प्रॉब्लम हो जिसका सॉल्यूशन ना मिल रहा हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका सॉल्यूशन ज़रूर अपलोड करेंगे यूट्यूब के इस वीडियो, इस चैनल के माध्यम पर से, और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकेगी। धन्यवाद।